सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और हमारी रेगुलर वीडियोज के लिए बैल आइकन को दबाना ना बोलिए नमस्कार दोस्तों और डिट्र ब्लोकर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे उन 10 स्टोक ब्लोकर के बारे में जिनके खिलाफ सबसे ज़्यादा शिकायते गी गई हैं से बी में अलग लग एक्चेंज्जेस में ये stock brokers एक तरह से एक signal देते हैं कि overall quality, overall performance कैसा रहता है, अच्छे कैसे होते हैं, बुरे कैसे होते हैं और clients को, users को अंदाजा हो जाता है कि किन specific areas पर नज़र रखनी चाहिए जब वो अपने एक stock broker का चुनाव करते हैं तो आईए शुरू करते हैं stock brokers के नाम जाले से पहले ये समझ लेते हैं कि ये list, ये research कैसे बनाई गई है तो number of जो active clients हैं उसको जान बूझ के कम से कम पैंसर सो रखा गया है इसका मतलब यह है कि जो चोटे मोटे stock brokers हैं, जो के करीब 1000-2000 active clients पेस के साथ रहते हैं उनको इस list में शामिल नहीं किया गया, क्योंकि उनकी prominency जादा नहीं है और overall complaint free generally उतनी कुछ खास नहीं रहती इसके लिए NAC, National Stock Exchange का इस्तिमाल किया गया है overall industry की average .06 परतीशत है, जिसका मतलब 1000 clients जो भी किसी भी stock brokers के साथ जुड़े होते हैं उनमें से average level पे 6 clients complaint actual में register करवाते हैं यह records यह numbers सन 2017 financial year के लिए लिए गए हैं तो definitely latest numbers हैं तो सबसे पहला नाम जो की number 10 पे है, वो है in time equities का करीब 8000 active client base हैं total 13 complaints already register हो चुकी है, overall percentage .15 परतीशत है याद रखिए कि average जो है, वो है .06 परतीशत जो के जितना कम हो उतना भड़िया जादा complaints होंगी तो percentage भी जादा होगी और कम complaints होंगी तो यह percentage definitely काफी कम रहेंगी तो overall client base में से करीब 0.15 परतीशत users in time equities के इनके against complaint register कर चुके हैं तो 1000 में से वो आंकड़ा 15 पर जा चुका है जो industry average 6 है, वही नंबर सेम रहता है नंबर 9 इंडिया निवेश Securities के साथ लेकिन इनका client base 10,000 है और 16 complaints इनके खिलाफ register already register हो चुकी है नंबर 8 पर हमारे सामने है स्वास्तिका investment जिनके पास almost 17,000 active client base है 31 लोगों ने complaint register कर दी है उनमें से overall percentage बनता है 0.17% तो overall ये नंबर 9 और 10 से थोड़े से कदम आगे हैं LKP Securities के पास करीब 25,000 active clients हैं काफी बड़ा number है ये 43 लोगों ने already complaint register की है 0.18% overall complaint percentage है इंडस्री एवरेज से 3 गुना बुरा एक तरह से कह सकते हैं इसको नंबर 6 पर हमारे पास ट्रेडबुल Securities काफी जाना पहचाना नाम है मुंबाई में इनका ओफिस 41,800 active clients 83 लोगों ने complaint register की है 0.19% overall percentage बनता है नंबर 5 पर चॉइस से कुटी ब्रोकिंग relative नया नाम सन 2010 में established हुआ 500 active clients हैं इस साल इनके पास उसमें से 15 लोगों ने register कर दी है complaint 0.23% overall percentage बनता है complaints का नंबर 4 पर डेस्टीमनी Securities रिलेटिव रिठी ठाक नाम 800-800 overall active client based 16 लोगों ने इसके खिलाफ complaint register की है 0.23% overall इनका भी percentage बनता है नंबर 3 पर करीब 21,000 active clients थी साथ global capital का नाम आता है उननचास complaint register हो चुकी है 0.23% लेकिन यहीं पर एक jump आता है जब हम नंबर 2 पर जाते हैं अब इनके पास करीब 29,000 active clients हैं उसमें से 151 complaints already register हो चुकी है अगर percentage में बात करें तो 0.52% मतलब के 1000 में से 52 users इनकी services से नाखुश हैं और इतना नाखुश हैं कि उन्होंने actual complaint भी register की है अगर नंबर 3 पर फिर से नज़र डालें तो उनका प्रतिशत 0.23 था डबल से भी ज्यादा है तो definitely एक बड़ा नाम है जिसको आप ignore कर सकते हैं नंबर 1 पर एक एक छोटा नाम है आमरपाल यादर ट्रेडिंग रेकिंसिंस इनके क्लाइंट वेस 73-100 के करीब हैं उसमें से 41 लोगों ने complaint रोजिस्ट रुकी है .55 बढ़ता है इनका complaint percentage तो जो भी stock brokers हमने discuss किये हैं इस list में वो definitely not recommendable है अभी के लिए ये साल इनको काफी complaints का सामना करना पड़ा है अलंकि definite duty बनती है कि इन complaints को resolve करें लेकिन the first place ये complaints होनी ही नहीं चाहिए है हमारे पास कुछ ऐसे stock brokers भी है जिनका percentage .08.02 है और वो काफी बड़े नाम भी है तो उन stock brokers को benchmark रखा जा सकता है और ये stock brokers definitely grow कर सकते हैं लेकिन ये 10 नाव आप certainly हमारी तरफ से ignore कर सकते हैं अपने DMAT या trading account के लिए हाला कि अगर आप हमारी कोई मदद चाहते हैं अपने लिए एक उप्युक्त stock broker के चुनाव में तो आप हमारी website के link aardigitalblogger.com slash free callback broker choice पे जाए अपने details अपनी preferences बताईए और आपकी preferences के हिसाब से ही हम आपके लिए क्या दो callbacks setup करेंगे उनसे बात कीजिए अगर आपको पसंद आए तो आप उनकी साथ अपना trading account भी खोल सकते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो अगर ऐसा है तो इसको like जरूर कीजिए definitely अपने दोस्तों में share भी जरूर करते हैं करते हैं करते हैं